करते ही देखिए ये जो शाइन दिख रही है ना, कोई हाइलाइटर कोई मेकअप का कमाल नहीं है। मैंने बस अपने स्किन पे कच्चे दूध से अपने स्किन को क्लीन किया है। कभी सोचा है कि सर्दियों में ही क्यों स्किन इतनी ज्यादा इरिटेट होती है? कभी सोचा है कि एक्स्ट्रा केयर सर्दियों में ही क्यों पड़ती है? गर्मियां भी तो होती है, उस पे स्किन पे उसका उतना ज्यादा असर तो स्किन पे नहीं दिखता है जितना कि सर्दियों में दिखता है। उसका सिर्फ एक आंसर है कि जो हमारा मॉइस्चर लेवल होता है एयर का, सर्दियों में वो काफी कम हो जाता है, कोल्डनेस बढ़ जाती है, जिसकी वजह से चेहरे पे ड्राइनेस, डलनेस और कालापन बिल्कुल दिखता है। ये बिल्कुल कॉमन है जो हर स्किन टाइप वाले फेस करते हैं, हर लोग फेस करते हैं और मुझे इसका ही डीएम ज्यादा आता है। मेरे साथ भी ये होता है, मगर हम इसे घर बैठे कैसे ठीक कर सकते हैं विदाउट वेस्टिंग मनी और कैसे अपने स्किन को बेटर ऑफ कर सकते हैं इन सर्दियों में, आज मैं आपको बताने आई हूँ। Hello everyone, welcome back to Loveleen Ki Duniya. सो अगर आप चैनल पर पहले बार आ रहे हैं तो वेरी वार्म वेलकम. मेरे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, बगल में एक छोटा सा बेल आइकन बटन होता है उसे जरूर प्रेस करिएगा ताकि फ्यूचर में जो भी वीडियोस मैं शेयर करूं उसकी नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। हर हमेशा ये होता है कि सर्दियों में हमें मुझे ये बहुत सारे कमेंट आते हैं कि चेहरा पे कालापन आ गया है, Jhaiyan झुर्रियां जो है ना उभर के दिख रही है, दाने के दाग धब्बे हैं वो भी उधर उभर के दिख रहे हैं, तो क्या करूं, चेहरे पे क्या दूं जिससे चेहरा बिल्कुल अच्छा हो जाए। तो मैं हमेशा कहती हूँ कि चेहरे को क्लीन करना बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है। ये स्टेप नहीं है, इसे मैं कह दूं कि ये कंपलसरी है सारे स्किन टाइप वाले के लिए। क्या गंदगी में आपकी स्किन अच्छा रिएक्ट करेगी? क्या गंदा चेहरा रहने से आपको एक्ने, पिंपल, बैक्टीरियल इन्फेक्शन नहीं होगा? तो चेहरे को क्लीन करने के लिए हमेशा आती हूँ और हमेशा बताती हूँ कि कच्चे दूध से अच्छा कुछ भी नहीं है। कैसे अप्लाई करना है, क्या मिलाना है इन सर्दियों में और कैसे अपने स्किन को देना है, वो तो मैं आज आपसे शेयर करने आई हूँ। बहुत ही बेनिफिशियल वीडियो होने वाली है। इन सर्दियों में अगर आपको अपने चेहरे को बचा के रखना है, अपने चेहरे को कुछ अच्छा देना है, तो इस तरीके से अगर कच्चे दूध का इस्तेमाल करेंगे चेहरे पे तो चेहरा तो शाइन करेगा, चेहरे पे अगर pigmentation है, Jhaiyan है, दाग धब्बे है, वो खत्म हो जाएंगे, चेहरा क्लीन हो जाएगा। चेहरे पे जो कहते हैं ना, आप विंटर्स में भी अपने स्किन को बोलेंगे वाओ, जस्ट वाओ। तो अपने स्किन को अगर अपना अपने आपको बेटर ऑफ करना है विदाउट वेस्टिंग मनी, तो आपको अपने किचन में जाना होगा और लाना होगा कच्चा दूध। यस फ्रेंड, यहाँ पे मैं ले रही हूँ कच्चा दूध, रॉ मिल्क। कच्चे दूध का मतलब ये नहीं है कि आपने दूध ले लेना है कोई भी और उसको उबाल करके ठंडा करके ले लेना है, नहीं। रॉ मिल्क का मतलब ही होता है कि बिल्कुल उबला हुआ मिल्क नहीं होना चाहिए, बिल्कुल कच्चा होना चाहिए। ये गाय का हो सकता है, भैंस का हो सकता है, बकरी का हो सकता है या फिर पैकेट वाला भी हो सकता है। चेहरे पे देना है रॉ मिल्क। इसमें लैक्टिक एसिड्स पाए जाते हैं जो चेहरे को काफी ज्यादा बेटर ऑफ करते हैं। इसे कैसे लगाना है, कब लगाना है, क्या, क्या चीजें मिला के लगानी है, ये सारी चीजें आगे की वीडियो में बताने वाली हूँ। तो पूरा फुल वीडियो देखिएगा, तब आपको पूरा नॉलेज पता चलेगा कि इस, इस जो कच्चे दूध को कैसे लगाएं और इसका बेनिफिट्स कैसे उठाएं।
सो, ये है मेरा अभी का Night Skin Care Routine जो मैं अभी फॉलो कर रही हूँ और आप लोगों के सामने आ गई हूँ बिना मेकअप किए, बिना कुछ लगाए, सिर्फ लिपस्टिक लगाया है और कैमरे के सामने बैठ गई हूँ। अगर आपने अपने चेहरे पे कुछ दे रखा है तो चले चले सबसे पहले आप अपना फेस वॉश करें, उसके बाद इस कच्चे दूध का इस्तेमाल करेंगे, तब आपको पता चलेगा सच में ये वर्क करता है आपके फेस वॉश से भी ज्यादा, चाहे आप कितने भी कॉस्टली फेस वॉश क्यों ना यूज कर रहे हो। तो चेहरे पे मैंने कुछ भी नहीं लगाया है, चेहरे को वॉश करके बैठी हूँ और अब ले रही हूँ कच्चा दूध। कैसे लगाना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपने सिर्फ कच्चा दूध ले लेना है और इसे थोड़ा थोड़ा करके अपने हैंड में लेना है। देखिए इस तरीके से आपको अपने हैंड में ले लेना है और इसके बाद इसे अपने हैंड से अपने पूरे जो कहते हैं ना पूरे स्किन पे करना है मसाज। यस फ्रेंड, इसे मसाज करना है अपने चेहरे पे। वो जो मॉइस्चर फील होगा ना, जो ड्राइनेस आपके चेहरे पे लग रही थी ना, बिल्कुल चली जाएगी। इसे अच्छे तरीके से और अपने हल्के हाथों से आपको अच्छे से मसाज करना है। जब आप कच्चा दूध अपने चेहरे पे दे देंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा कि चेहरा कितना वाइटन हो गया। मगर अभी इंतजार करें, जब आप अपने चेहरे पे चेंजेस देखेंगे तब आपको पता चलेगा कि सच में ये वर्क करता है। चेहरे पे कच्चे दूध को लगा ले इस तरीके से और मसाज करते रहें। मसाज आपको करते रहना है चेहरे पे पूरी तरीके से और आंखों के ऊपर, जहां पे भी आपको कंफर्टेबल है हर जगह पे आप लगा सकते हैं, हाथों में आप लगा सकते हैं, जहां पे आपको लगता है बहुत चेहरा काला पड़ चुका है। आप जैसे जैसे मसाज करेंगे ना, आप देखेंगे कि चेहरे से जो गंदगी है ना आउट हो रही है। यस फ्रेंड, ये जो कालापन निकलना स्टार्ट हो जाएगा, दूध व्हाइट से ब्लैक होने लगेगा, ब्राउन होने लगेगा, तो समझिए कि चेहरे पे काफी ज्यादा गंदगी जमा है ऑलरेडी और दूध उसे निकाल दे रहा है। बहुत अच्छी रेमेडी है सर्दियों के लिए स्पेशली। अगर सर्दियों में आपका चेहरा काला पड़ रहा है, काले देखिए यहाँ पे दिख रहा है ना आपको कि चेहरे पे कितनी गंदगी मैल है, जो वो टैन है, जो सारे गंदगी मैल सारी चीजें निकल जाएगी। अगर मुझसे पूछा जाए कि आप अपने स्किन को क्लीन करने के लिए क्या करती हैं, तो मैं आंख बंद करके एक ही चीज बोलूंगी, कच्चा दूध इस्तेमाल करती हूँ, जो मेरे स्किन को बहुत ही अंदर से डीप क्लीन करती है। और इन सर्दियों में चेहरे को अगर डीप क्लीन नहीं कर रहे हैं तो चेहरा पे जो कहते हैं ना डलनेस, ड्राइनेस, रूखापन, कालापन ऐसे दिखेगा चेहरे पे कि जैसे लगेगा कि मेरी चेहरा कितना ज्यादा डल हो गया है। तो ऐसे ही करके आपको दो से तीन चम्मच दूध को अपने स्किन पे मसाज कर लेना है। तो यहाँ पे आपने अच्छे तरीके से हैंड में लेना है, इस तरीके से हैंड से इस तरीके से अपने पूरे स्किन में दे देना है। ये थोड़ा जो कहते हैं ना थोड़ा टाइम लेके करना है, ये नहीं कि बस एक सेकंड के अंदर किया और तुरंत हटा लिया। इसे कम से कम आप पांच मिनट तक टाइम दे, दो तीन मिनट तक मसाज करें और अपने चेहरे पे पांच मिनट तक के लिए छोड़ देंगे। यस फ्रेंड, इसे मसाज करने के बाद पांच मिनट के लिए आपको छोड़ना जरूरी है। चेहरे की गंदगी मैल निकल जाएगी, चेहरे पे शाइन आएगा। ये आप देख रहे हैं ना, जो ये जहां सबसे ज्यादा जो एरिया बहुत ज्यादा गंदगी जमा करता है वो है नोज साइड एरिया और इस साइड एरिया और sensitive area, under eyes area. जो हमारा जो स्किन है ना बहुत जल्दी जो डिहाइड्रेट होना स्टार्ट होता है इसी एरिया से होता है। हमारा एज ऑफ साइंस दिखना स्टार्ट होता है इन्हीं एरिया से होता है, जो हमारा बहुत सेंसिटिव एरिया है। इस साइड का, नो साइड का, आईज साइड का, ये जो एरिया है ना इसी में से सबसे ज्यादा आपको दिखता है एज ऑफ साइंस। तो लो हमने कर लिया है मसाज। बस कच्चे दूध से रोजाना रात में सोने से पहले इस तरीके से आपको कर लेना है मसाज। पांच मिनट चेहरे पे आपको छोड़ देना है। पांच मिनट के बाद मैं वॉश आउट करके आपको दिखाती हूँ चेहरे पे क्या ही ग्लो आता है।
तो मेरा
मेरा फाइव मिनट्स हो गया था ओवर और मेरा ड्राइनेस चेहरे पे आपको दिख रही होगी, ये बिल्कुल ड्राई हो चुका है। तो मैंने बचे हुए दूध में कॉटन का आ, कॉटन डाला है और इसे अपने स्किन से हटा रही हूँ। ये देखिए, आपको बहुत देर नहीं रखना है। इन सर्दियों में अपने चेहरे को ड्राई नहीं करना है। आपसे आपको फाइव मिनट से ज्यादा नहीं रखना है अपने चेहरे पे। अगर आपको ड्राइनेस फील हो रही है, अगर आपका चेहरा एक्सेसिव ड्राई है तो आप इसे दो से तीन मिनट में ही हटा देंगे। आपको अपने स्किन को ड्राई नहीं करना है और डैमेज नहीं करना है। तो मैंने इसे मिल्क से ही अच्छे तरीके से कॉटन के कपड़े से या कॉटन लेकर के आपको कर लेना है इसी तरीके से पूरे चेहरे पे क्लीन। यस फ्रेंड, जब मैं क्लीन कर रही थी ना, इतनी ही गंदगी बाहर निकल रही है, इतना ही मिल्क गंदा हो गया है। इससे मुझे पता चल रहा था कि मैंने फेस वॉश किया तब भी मेरी गंदगी चेहरे पे है, क्योंकि ये डायरेक्ट पोर से गंदगी को साफ करता है। इसकी बेस्ट बात यही है कि ये पोर से गंदगी को साफ करता है, पोर से गंदगी को खींच करके निकाल लेता है। और आपको अपने स्किन को क्लीन करना है। क्लीन करते ही देखिए ये जो शाइन दिख रही है ना, कोई हाइलाइटर कोई मेकअप का कमाल नहीं है। मैंने बस अपने स्किन पे कच्चे दूध से अपने स्किन को क्लीन किया है। ये मॉइस्चर भी उसी लेवल का दे रहा है, मॉइस्चराइज कर रहा है स्किन को, वो ड्राइनेस नहीं दे रहा है। जब आप वॉश करिएगा नॉर्मल वाटर से ना, उसके बाद आपको लगेगा ना कि आ, मेरे स्किन पे कुछ भी मैं नहीं लगाऊंगी ना, तब भी चेहरा शाइन करेगा। मगर आपको यहाँ पे मॉइस्चराइजर लगाना है क्योंकि सर्दियां हैं, हम अपने स्किन को ऐसे नहीं छोड़ सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे वॉश आउट करने के बाद। तो चेहरे से मैंने यहाँ पे कच्चा दूध हटा लिया है। अब अपने स्किन को टैप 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 करके स्किन को ड्राई कर लूंगी। स्किन को बहुत ज्यादा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, मैं हमेशा देखती हूँ कि जो आप अपने स्किन को वॉश करते हैं नॉर्मल वाटर से, चाहे फेस वॉश, अपने स्किन पे ऐसे खींचन नहीं करना है आपको। अपने स्किन को बहुत सिंपली से टैप टैप करना है और अपने स्किन को ड्राई कर लेना है।
जब मैं इसकी स्किन को ड्राई कर रही थी और स्किन से ये जब हटा था ना, भाई वाह, आप देख रहे हैं ना शाइन, मैंने अभी यहाँ कुछ भी नहीं लगाया है, आपको लाइव दिखा रही हूँ। चेहरे पे तो क्या ही शाइन आ रहा है, क्या ही मतलब बिल्कुल मॉइस्चराइजर ना भी लगाऊं ना तो चेहरा बिल्कुल ड्राई करने के बाद मॉइस्चराइजर नहीं भी लगाऊं ना तो चेहरे पे कुछ भी मुझे वैसा फील नहीं होगा। मगर फिर भी अभी है विंटर्स और चेहरे को ऐसा छोड़ ऐसे छोड़ के मैं कोई गलती नहीं करना चाहती हूँ, तो मैं यहाँ लगाने वाली हूँ मॉइस्चराइजर। तो हाल में ही मैंने बनाया था ये मॉइस्चराइजर जो बादाम से मैंने बनाया था, आमंड से, और इसका जो मैं क्या ही बताऊँ, इतना ही अच्छा रिजल्ट मुझे मिल रहा है ना कि मैं इसे अगेन बनाने वाली हूँ। तो इसे मैं लगाने वाली हूँ। अगर आपके पास कोई मॉइस्चराइजर, ये मॉइस्चराइजर नहीं है तो आप कोई भी मॉइस्चराइजर अपने स्किन पे लगा सकती हैं। मुझे इसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिल रहा है, इसलिए मैं इसे अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपको भी ये DIY बादाम से बनाना है क्रीम, आमंड से बनाना है क्रीम, तो मैंने ऑलरेडी एक वीडियो शेयर कर रखा, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। मैं डीएम में भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक शेयर कर दूंगी, आप जरूर जा करके देखें और अपना जो ऑनेस्ट रिव्यू ना मुझे शेयर करें, क्योंकि मुझे इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। और मैं इसे जब भी लगाती हूँ ना चेहरे पे, चेहरा इतना सॉफ्ट शाइन करने लगता है, चेहरे पे ब्राइटनेस आ जाती है। इसे स्टोर करके 15 से 20 दिन आप रख भी सकते हैं। तो ये बेस्ट क्रीम होने वाली है आपकी स्किन के लिए। तो फटाफट से जाए, इसे जरूर देखें और अपने स्किन पे लगा लें, क्योंकि ये आपकी स्किन को काफी ज्यादा मॉइस्चराइज करेगी इन सर्दियों में। तो लो, ये था मेरा Night Skin Care Routine। अगर आपके पास कोई मॉइस्चराइजर नहीं है, सिंपली आप विटामिन ई कैप्सूल्स लेकर के या फिर नारियल का तेल या तो फिर आमंड का ऑयल, या फिर आपके पास ये भी नहीं है तो एलोवेरा जेल में थोड़ा सा नारियल तेल मिला के चेहरे पे लगा लेंगे। ये हुआ हमारा complete process night skin care routine का, जो मैं सर्दियों में अभी अप्लाई कर रही हूँ। सो, आपने भी इसी तरीके से एग्जीक्यूट करना है, इसी तरीके से फॉलो करना है। कहीं पे भी कोई भी प्रॉब्लम आ रही है डीएम के थ्रू, डिस्क्रिप्शन में, कमेंट के थ्रू आप मुझे जरूर बता दीजिए, मैं आपको इंस्टेंट में रिप्लाई करूंगी। एंड हाँ, इस तरीके से मेरे वीडियोस को देखते रहिए। चैनल पे पहली बार आ रहे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, बेल आइकन बटन प्रेस करिएगा। वीडियो से कुछ भी एजुकेशन मिल रहा है एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, आपके लाइक से मैं मोटिवेट होती हूँ और मैं आ, मेरे वीडियोस को इसी तरीके से पसंद करें, उन लोगों तक शेयर करें जिनको इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है। So I hope you guys कि आप समझ गए कैसे प्रिपेयर करना है, कैसे एग्जीक्यूट करना है, कैसे इस्तेमाल करना है। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। रोजाना रात में सोने से पहले सर्दियों में स्पेशली चेहरे को इसी तरीके से कच्चे दूध से क्लीन करेंगे और मॉइस्चराइजर लगाएंगे तो चेहरा तो बहुत ही ज्यादा शाइन करेगा। इन सर्दियों में आपका चेहरा कहेगा हेलो, सो आपकी स्किन कहेगी जस्ट वाओ, क्या ही दे दिया मेरे स्किन पे। और आपने किसी को नहीं बताना, सारे लोग आपसे आके पूछेंगे अपने स्किन के लिए क्या कर रहे हो, क्या पार्लर जाके हाइड्रा फेशियल ले रहे हो या फिर कोई ट्रीटमेंट ले रहे हो, और आपने कहना है बस DIY का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, अपने बड़ों का ख्याल रखिए और अपने स्किन का तो बिल्कुल ख्याल रखिए। बाय।